Welcome back to my channel crypto minders दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Metaverse की। लास्ट टू थ्री वीक से ये एक हॉट टॉपिक बना हुआ है पब्लिक के बीच में। जब से Facebook के सीईओ Mark Zuckerberg ने अपनी सभी कंपनी के लिए एक पेरेंट कंपनी बनाई है, जिसका नेम है meta. थोड़े टाइम पहले सेम ऐसा ही गूगल ने भी किया था। उन्होंने भी अल्फ़ाबेट नेम की एक पेरेंट कंपनी बनाई थी, जिसके अंडर सभी गूगल कंपनी वर्क करेगी। माइक्रोसॉफ्ट, एप्पल, एपिक गेम्स जैसी सभी बिग टेक कंपनीज़ इसके ऊपर वर्क कर रही है। बट Mark Zuckerberg ने बस meta कंपनी ही नहीं बनाई, उसके साथ साथ उन्होंने Metaverse के बारे में भी वर्ल्ड को एक विजन दिखाया है, जिसके बारे में आज मैं आपको बताने वाला हूँ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। सबसे पहले जानते हैं Metaverse क्या है। अगर बिल्कुल सिंपल वे में बात करें तो Metaverse है एक तरह का थ्री वर्चुअल वर्ल्ड, जहाँ पर आप किसी और पर्सन के साथ भी इंटरेक्ट कर सकते हो। और अगर Mark Zuckerberg ने जो विजन पब्लिक के सामने शो किया है, उसके अकॉर्डिंग हम मीटिंग अटेंड कर सकते हैं through the VR headset. And अगर हम कहीं बाहर जाते हैं तो हम स्मार्ट ग्लासेस का यूज़ कर सकते हैं, जो हमें augmented reality ऑफ़र करेगा और साथ में सब कुछ रिकॉर्ड करेगा जो हम देखेंगे और सुनेंगे। इसके साथ साथ ये एक Virtual Reality होगी, तो जो इसमें इकोनॉमी होगी दोस्तों, वो भी डिजिटल इकोनॉमी होगी, लाइक क्रिप्टो करेंसी, जिसके थ्रू हम गुड्स बाय और सेल कर सकते हैं। बट अभी का जो प्लेटफॉर्म है दोस्तों, वहाँ पर हम अपने एवेटार को एंड वर्चुअल आइटम्स को प्लेटफॉर्म पर यूज़ कर सकते हो। आप उसे किसी दूसरे प्लेटफॉर्म पर नहीं लेकर जा सकते, बट Metaverse में आप ऐसा कर पाओगे। एक प्लेटफॉर्म से अनदर प्लेटफॉर्म पर जंप कर सकते हो, like copy and paste. Metaverse को हम एक्सेस कर सकते हैं अपने फ़ोन से, कंप्यूटर के through, wearable tech and headset के थ्रू। अभी Metaverse का कोई सिंगल मीनिंग नहीं है दोस्तों, इसके बारे में बात करना ऐसा है जैसे किसी भी न्यू टेक्नोलॉजी के बारे में बात करने जैसा। लाइक फर्स्ट टाइम जब इंटरनेट बनाया गया था, किसी को कोई आइडिया नहीं होगा फ्यूचर में इंटरनेट इतना जरूरी एस्पेक्ट हो जाएगा लाइफ का। वैसे ही Metaverse टेक्नोलॉजी है दोस्तों, अभी इसे एक मीनिंग देना बहुत ही मुश्किल है, क्योंकि हमें नहीं पता क्या क्या आइडियाज इसमें ऐड होने वाले हैं। Metaverse का आइडिया न्यू नहीं है दोस्त। फर्स्ट टाइम इस वर्ड का यूज नील स्टेफनसन ने 1992 में किया था अपनी dystopian sci fi novel Snow Crash में। इसमें उन्होंने Metaverse को बताया था एक Mixed Reality जो बनी थी वर्चुअल और augmented reality को जोड़कर। इस नोवेल में जो लोग थे वो गोगल्स और टर्मिनल से कनेक्ट होकर Metaverse से कनेक्ट हो जाते थे। कई सारी गेमिंग कंपनीज भी Metaverse पर वर्क कर रही है। रोब्लॉक्स एंड एपिक गेम्स की फोर्टनाइट तो Mark Zuckerberg से भी आगे है इस फील्ड में। दोनों ही गेम्स में आपको वर्चुअल वर्ल्ड देखने को मिलेगा।
जहाँ पर आप मिलियंस ऑफ प्लेयर को देख सकते हैं खेलते हुए और सोशलाइज होते हुए। इसके साथ साथ आप अपनी स्किन्स और क्लोथ भी बाय कर सकते हो वहाँ पर। एंड फोर्टनाइट तो अरीना ग्रांडे का कंसर्ट भी करवा चुके हैं, जिसको मिलियंस ऑफ यूजर ने अटेंड भी किया था अपने कस्टमाइज अवतार के साथ। ये इवेंट शो कर रहे हैं हम Metaverse में एंटर हो चुके हैं। क्या क्या डायमेंशन होंगे Metaverse में ये जानते हैं। फर्स्ट है दोस्तों होम स्पेस। आपके पास आपका होम स्पेस यानी वर्चुअल स्पेस होगा, जिसे आप जैसा चाहो वैसा चेंज कर सकते हो अकॉर्डिंग टू your mood. आप जैसे रियल वर्ल्ड में लैंड बाय और सेल कर सकते हो, वैसे ही वर्चुअल वर्ल्ड में भी कर पाओगे थ्रू डिजिटल करेंसी। सेकंड है दोस्तों एवटार। आपके पास आपका खुद का एक एवटार होगा, आप उसे जैसा चाहो वैसा बना सकते हो। जैसे हम लोग पबजी में अपने प्लेयर को डिसाइड करते हैं वो कैसा दिखना चाहिए, उसके क्लोथ कैसे होने चाहिए, ये अवतार वर्चुअल वर्ल्ड में आपको रिप्रेजेंट करेगा। प्रेजेंस दोस्तों, जो भी आपका वर्चुअल स्पेस और लैंड होगा वहां पर आप अपने फ्रेंड्स को इनवाइट कर सकते हो। जैसे आप अपने डिवाइस लाइक VR के थ्रू Metaverse से कनेक्ट होंगे, वैसे ही आपके फ्रेंड्स भी कनेक्ट होंगे, तो आप एक दूसरे को अपने स्पेस पर इनवाइट कर सकते हो। Interoperability, different different platform metaverse पर काम कर रहे हैं, लाइक गेम्स, हम PUBG, Free Fire, Call of Duty, Fortnite, जितनी भी गेम्स है सभी में हमें न्यू कैरेक्टर बनाना पड़ता है गेम स्टार्ट करने से पहले। बट Metaverse को इंटरऑपरेटेबल बनाया जाएगा, जिसमें आपका एक अवतार सभी डिफरेंट प्लेटफॉर्म पर वर्क कर सके। नेक्स्ट है दोस्तों डिजिटल गुड्स। जैसा मैंने आपको बताया, आप वीडियोस में डिजिटल गुड्स देख चुके हो, लाइक रियल वर्ल्ड, इसमें भी हम गुड्स बाय कर सकते हैं लाइक क्लोथ, कार एटसेट्रा। जो भी वर्चुअली गुड्स अवेलेबल होगी उसे हम बाय कर सकते हैं और सेल कर सकते हैं। होलोग्राफिक टेक्नोलॉजी दोस्तों, होलोग्राफिक टेक्नोलॉजी का यूज आपने आयरन मैन की सभी मूवीज में देखा होगा। इन फ्यूचर Metaverse में भी होलोग्राफिक्स टेक्नोलॉजी का यूज हमें देखने को मिलेगा। ये सब चीज हमें देखने को मिलेगी दोस्तों Metaverse में। अब बात करते हैं बेनिफिट क्या होगा Metaverse से। फर्स्ट बेनिफिट है दोस्तों improve medical technology. Medical technology के इतना एडवांस होने के बाद भी हमें किसी मेडिसिन को टेस्ट करने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है और जो सर्जिकल इक्विपमेंट है दोस्तों उसका भी हम पूरी तरह से इस्तेमाल नहीं कर पाते हैं। But after metaverse virtual reality के थ्रू मेडिकल प्रोफेशनल्स को बहुत अच्छा खासा डाटा मिल जाएगा रिसर्च करने के लिए। जो मॉडर्न मेडिकल इक्विपमेंट होंगे वो भी इवॉल्व हो जाएंगे Metaverse के इंटीग्रेशन के साथ, एंड जो ऑपरेशन होंगे वो ज़्यादा सक्सेसफुल होंगे आफ्टर Metaverse.
सेकंड बेनिफिट है दोस्तों consumer can test product before purchasing. सबसे ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा दोस्तों कस्टमर को। लाइक like पहले हम क्लोथ बाय करते थे मार्केट जाकर, बट अभी हम शिफ्ट हो रहे हैं ऑनलाइन शॉपिंग पर। बट इन Metaverse आप कुछ बाय करना चाहते हो तो उसका एक्सपीरियंस आप घर बैठे ले सकते हो। कैसा फील होगा आपको उस प्रोडक्ट को बाय करने के बाद, तो ये भी एक बेनिफिट है दोस्तों Metaverse का। नेक्स्ट बेनिफिट है दोस्तों save time. Like we know time is money and after metaverse हम ज़्यादा टाइम सेव कर सकते हैं और टाइम को और ज़्यादा अच्छे से यूटिलाइज कर पाएंगे। हम घर बैठे ही मीटिंग अटेंड कर पाएंगे, हमें जाने की जरूरत नहीं है वहाँ पर। कोविड नाइन्टीन ने हमें ये बता दिया है वर्क बस ऑफिस में बैठकर ही नहीं हो सकता है, वर्क हम घर पर बैठ के भी कर सकते हैं। एंड सेम इम्पैक्ट स्कूलिंग पर भी पड़ेगा। And metaverse work from home and home schooling को इम्प्रूव करने में बहुत हेल्प करेगा। अब बात करते हैं चैलेंजेस की। Metaverse को क्या क्या चैलेंजेस फेस करने पड़ेंगे। सबसे बड़ा चैलेंज होगा दोस्तों डाटा प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी का। अगर Facebook की ही बात करें तो दोस्तों Facebook पर यूजर के डाटा को गलत तरीके से यूज करने के एलिगेशन लगते रहे हैं और अभी कुछ टाइम से सोशल मीडिया के कई पोर्टल से डाटा लीक होने की न्यूज़ हमें मिलती रहती है और ये यूजर के लिए सबसे बड़ा कंसर्न है, कैसे प्रोटेक्ट करें अपनी प्राइवेसी को। ये Metaverse के लिए भी एक बड़ा चैलेंज रहेगा। सेकंड है दोस्तों मेंटल हेल्थ। Metaverse टेक्नोलॉजी से कनेक्ट होने के लिए हमें इक्विपमेंट की जरूरत होगी लाइक VR, बट ये VR हेडसेट बहुत ही हैवी भी है, उसे यूज करने से मेंटल हेल्थ इशू भी देखने को मिले हैं। Metaverse के लिए कनेक्टिंग इक्विपमेंट को बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट करने की जरूरत है। ये भी बिग टेक कंपनीज के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज रहेगा। नेक्स्ट है दोस्तों एक्सपेंसिव इक्विपमेंट। जितने भी इक्विपमेंट Metaverse से कनेक्ट के लिए होंगे दोस्त, वो बहुत ही एक्सपेंसिव होंगे और नॉर्मल पर्सन उसे अफोर्ड नहीं कर सकता। इक्विपमेंट को अफोर्ड बनाना एक बिग चैलेंज होगा टेक कंपनीज के लिए, बट ये इतना हार्ड नहीं होगा because technology time के साथ साथ अफोर्डेबल हो जाती है। लाइक स्टार्टिंग में कंप्यूटर्स का यूज बस गवर्नमेंट और कुछ बिग टेक कंपनीज ही करती थी, बट अभी एवरी पर्सन कंप्यूटर का यूज करता है। सेम ऐसा ही फोन के साथ हुआ है। टेलीविजन, इंटरनेट सभी टाइम के साथ अफोर्डेबल और नॉर्मल पर्सन की रीच के अंडर आ गए हैं। Metaverse श्योरली एक बहुत बड़ा चेंज होने वाला है दोस्तों, बट अभी बहुत टाइम लगेगा इसमें। जैसा कि एटीज़ में कंप्यूटर्स, नाइन्टीज़ में इंटरनेट, 2000 में स्मार्टफोन्स एंड अभी की बात करें तो क्रिप्टो करेंसी। इसी तरह Metaverse भी एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट लाने वाला है वर्ल्ड पर। Metaverse कैसे इम्पैक्ट करेगा हमारी लाइफ पर, ये डिपेंड करता है हमारे खुद के ऊपर, हम कैसे उसे यूज करते हैं।
कोई Metaverse को अच्छे से यूज करेगा दोस्तों तो कोई Metaverse को बुरे तरीके से यूज करेगा। But it will happen just like with other innovation. ये था दोस्तों आज का हमारा वीडियो। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए। एंड आपकी कोई क्वेरी है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके शेयर कर सकते हैं। एंड लास्ट, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। Thank you, जय हिंद।